भाईयों भानों, हमें नए भारत में नई द्रस्टी के साथ ही आगे बढ़ना है, इन नई द्रस्टी भारत के आत्म विश्वास की है, आत्म निर्भरता की है, पुरातन पहचान की है, भविश्य के उत्थान की है, और इसमें कर्तब्य की भावना का ही सबसे ज़्यादा महत हम आज अपने कर्तव्यों का जितनी निश्चा से पानन करेंगे, हमारे प्रयासों में जितनी पनाकाष्टा होगी, देश का भविश उतना ही भव्य होगा. इसलिए आज कर्तव्य निश्चा ही हमारी राष्ट्रिय भावना होनी चाहिए, कर्तव्य पालन ही हमारी राष्ट्रिय प्रेंड़ा होनी चाहिए, कर्तव्य ही भारत का राष्ट्रिय चरित्र होना चाहिए. और ये कर्तवे है क्या? हम बहुत आसानी से अपने आसपास अपने कर्तवियों के समझ में निलने भी कर सकते हैं, प्रयास भी कर सकते हैं, परणाम भी ला सकते हैं. जब हम सडकों पर चलते हुए, ट्रेनों में, बसड़ों पर, गलियों में, बाजारों में, गंद की नहीं फैलाते, स्वच्चता का ध्यान रखते हैं, तो हम अपने कर्तवे का पालन करते हैं. समय पर वेक्सिनेशन कराना, जल सवरक्षन में योगदान देना, परियावरान बचाने में मदद करना भी, कर्तवे का पालन का ही तो एक उदारणा है. जब हम डिजिटल पेमेंट करते हैं, दूसरों को इसके पती जागरूप करते हैं, उनको ट्रेन करते हैं, तो वो भी अपने कर्तवे का पालन करते हैं. जब हमको स्थानिय उत्पात खरीते हैं, वोकल्फ और लोकल होते हैं, तब भी हम अपने कर्तवे का पालन करते हैं. जब हम आत्म निर्भर भारत अभ्यान को गति देते हैं, तो अपने कर्तवे का पालन करते हैं. मुझे इस बात की भी गुशी है कि आज ही भारत ने 400 बिलियन डॉलर यानि 30 लाग करोग रुपिय के प्रोड़क्स के एक्सपोर्ट का नया रिकॉर्ड बनाया है भारत का बढ़ता हुआ एक्सपोर्ट हमारी इंडुस्ती की शक्ति हमारे MSMEs हमारी manufacturing छंपदा हमारे agriculture sector के सामर्थ का प्रतीक है